Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो हमें कॉलेज एग्जाम्स में आता है। What do you mean by technological environment. इसमें हमें technological environment को एक्सप्लेन करना है and give the various method for forecast the environment, और ऐसे कौन-कौन से मेथड्स हैं जिससे हम फॉरकास्ट कर सकते हैं इस environment को, वो बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि अगर हमें कॉलेज एग्जाम्स में आ जाए तो हमें इसे कैसे अटैम्प्ट करना है ताकि हमारे अच्छे मार्क्स आ जाए और समझते हुए चलते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक स्टैंडर्ड मीनिंग देखेंगे एंड then इसका एक बेसिक मीनिंग देखेंगे। तो क्या बोल रहे हैं कि जो technological environment है ना, ये क्या है? Technological environment is all about state of technology, कि स्टेट क्या है technology की, कैसे ये इफेक्ट कर रही है हमारी डेली लाइफ को, कैसे ये बिजनेस को इफेक्ट कर रही है। इसमें हम ये देखते हैं कि क्या नई इन्वेंशंस हो रही है, कैसे लोग उसको अडॉप्ट कर रहे हैं, कैसे नए नए गैजेट आ रहे हैं, क्या technology के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ों को जब हम स्टडी करते हैं तो उसे कहते हैं हम technological environment. तो ये तो थी एक स्टैंडर्ड मीनिंग। अब अगर हम अपना बेसिक मीनिंग देखें जिससे हमें समझ आने वाला है, वो है इस स्लाइड में। क्या बोला है कि जो technological environment है ना, ये क्या है, बेसिकली सराउंडिंग है जो अफेक्ट करती है, ठीक है। technology जो डेवलप हो रही है उसे कैसे हम यूज़ करते हैं, उसके लिए क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस है, उसका क्या ट्रेंड है, ठीक है, वो पीपल को कैसे अफेक्ट कर रही है, ठीक है। तो ये सब जब हम देखते हैं तो उसको कहते हैं technology environment की technology किस environment में रह रही है, उसकी क्या सराउंडिंग है, ठीक है, उसके लिए वहाँ क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हुए हैं, ठीक है, वहाँ पर उसको कितनी जल्दी अडॉप्ट किया जा रहा है, ठीक है, कितनी जगह जल्दी लोग उसको अडेप्ट कर ले रहे हैं, कैसे कैसे वो इतनी किस तरीके से वो फास्ट मूव हो रही है, ठीक है। तो ये सब। अब जब technological environment को हमने समझा तो ऊपर क्या बोला था कि इसके मेथड्स बताओ, तो भाई और forecasting, बेसिकली हम इसको forecasting के मेथड पूछे थे ना कि इसको फॉरकास्ट करना है हमने, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि इस technological environment को फॉरकास्ट करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमें ट्रेंड पता लग, लग सके या फिर हम प्रिडिक्ट कर सके फ्यूचर में क्या होने वाला है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं एक अच्छा सा मीनिंग technological environment का। तो कह रहे हैं technological environment का it refers to the external factor, कि जो भी बाहर के फैक्टर हैं जो भी अफेक्ट कर रहे हैं डेवलपमेंट, मतलब technology कैसे डेवलप हो रही है, कैसे डिप्लॉय हो रही है, मतलब कैसे उसको यूज़ किया जा रहा है और कैसे वो इवॉल्व हो रही है, ठीक है, एक स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में। जैसे कि इंडस्ट्री हो गया, इंडस्ट्री में देख रहे हैं कि कैसे वो डेवलप हो रही है, कैसे उसे यूज़ किया जा रहा है, ठीक है, कैसे वो इवॉल्व हो रही है, या फिर सोसाइटी में देख रहे हैं हम, ठीक है। इसमें क्या होता है, बेसिकली हम सब देखते हैं कि कैसे उसमें एडवांसमेंट आ रही है, क्या उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस है उस एरिया में, ठीक है। तो ये सब। फिर कह रहे हैं कि जो फॉरकास्ट करना इस technological environment को बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ऑर्गेनाइजेशंस के लिए और पॉलिसी मेकर्स के लिए, ताकि वो एंटिसिपेट कर सके कि भाई आने वाले टाइम में क्या होने वाला है, फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर सके और उस अकॉर्डिंग पॉलिसीज़ बना सके, उस अकॉर्डिंग इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सके और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज ले सके बेसिकली, ठीक है। तो बहुत सारे मेथड्स हैं इसके लिए जिसको क्या है यूज़ किया जाता है फॉरकास्ट करने के लिए technological environment को। तो चलिए होप आपको ये समझ आया हो। अब हम इसके मेथड्स पे चलते हैं, पर उससे पहले हम थोड़ा सा ये भी मीनिंग देख लेते हैं कि जो technological environment है ना, इसमें हम एक सिंपल सा अगर हम एक बेसिक एग्जांपल देखें तो imagine you playing with toys, कि आप क्या कर रहे हो, प्ले कर रहे हो टॉय के साथ, ठीक है, खेल रहे हो। जो टेक्नोलॉ तो अगर हम यहाँ पे technology के अकॉर्डिंग देखें, the technology is like your toy. तो technology क्या है आपका टॉय, आपका टॉय है, मान लो कोई आ, ऐसा टेक्नोलॉजिकल टॉय है, ठीक है, एंड the environment is, और environment वो प्लेस है जहाँ पे आप उसको यूज़ कर रहे हो, जहाँ पे आप उससे खेल रहे हो, ठीक है। तो आपको जिस environment में आप खेल रहे हो, जिस एरिया में आप खेल रहे हो, वहाँ पे उसको खेलने के क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस है, उसको चलाने के क्या रूल्स हैं, रेगुलेशंस है, अगर आप ये देख रहे हो, ठीक है, तो उसे कहते हैं हम कि क्या है, टेक्नोलॉजिकल environment है ये, ठीक है। तो आपका जो टॉय था वो क्या है, technology है, और आप उसको यूज़ कर रहे हो जिस प्लेस पे, वो उसका environment है। अब आपको, आप जिस प्लेस पे उसको यूज़ कर रहे हो उसके लिए कोई रूल्स होंगे, कुछ रेगुलेशंस होंगे कि इस टॉय को ऐसे ऐसे चलाना है, है ना, तो उसको कैसे चलाना है, इसके लिए क्या रूल्स है, क्या रेगुलेशंस है। तो environment में क्या होता है, रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं कि कैसे उसे चलाया जाए, क्या आप उससे प्रॉपर खेल पा रहे हो, क्या आपके जो दोस्त हैं वो उसी टॉयज़ को ले पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, खेल पा रहे हैं। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि हम ये देख रहे हैं कि जो technology है ना उसका environment में क्या क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा मीनिंग हो गया। अब हम देख लेते हैं इसके मेथड्स। तो सबसे पहला मेथड है हमारा ट्रेंड एनालिसिस, ठीक है। तो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, फॉरकास्ट कर रहे हैं टेक्नोलॉजिकल environment को। तो सबसे पहला मेथड है ट्रेंड एनालिसिस। ट्रेंड एनालिसिस का मतलब क्या होता है, हम ना पैटर्न देखते हैं, इसमें ट्रेंड देखते हैं कि कहाँ को जा रहा है। सबसे पहले हम इसमें हिस्टोरिकल डाटा देखते हैं, एग्जामिनिंग पास्ट टेक्नोलॉजिकल ट्रेंड की पहले से कितना टेक, मतलब पहले का टेक्नोलॉजिकल ट्रेंड देखेंगे हम इसमें, ठीक है, और डेवलपमेंट्स देखेंगे और आइडेंटिफाई करना चाहेंगे कि क्या पैटर्न है, ठीक है, और फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती हैं। फिर market research, gathering data on consumer preferences, हम क्या करेंगे, गेदर करेंगे, इकट्ठा करेंगे डेटा को, ठीक है, जो कंज्यूमर प्रेफर करते हैं कि हाँ उनको इस टाइप की technology अच्छी लगती है, ठीक है। हम मार्केट डायनेमिक्स देखेंगे, हम इंडस्ट्री का ट्रेंड देखेंगे और उस बेसिस पे क्या है फ्यूचर डिमांड प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हाँ भाई लोग ना ऐसे technology चाहते हैं आने वाले टाइम पे, ठीक है, तो हमें क्या है ऐसी technology लानी पड़ेगी। तो बेसिकली हिस्टोरिकल डाटा देखो, ठीक है, पास्ट ट्रेंड देखो एंड उसके बाद मार्केट रिसर्च करो ताकि क्या आने वाले टाइम का पता लगे कि आपको कैसा कैसे technology बेसिकली लानी है, ठीक है। देन सेकंड मेथड है हमारा expo expert opinion, sorry Delphi method. तो एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है, दो मेथड्स के थ्रू ले सकते हैं। डेल्फी मेथड हो गया। डेल्फी मेथड में क्या होता है, इसमें हम क्या लिखते हैं, इसमें हम कलेक्ट करते हैं और समराइज करते हैं ओपिनियन जो एक्सपर्ट से लिए जाते हैं, ठीक है, कि जो एक्सपर्ट्स होते हैं ना अपनी वेरियस फील्ड में, उनसे क्या हम कुछ ओपिनियन लेते हैं और फिर उन्हें समराइज़ करते हैं और फिर ये जानने की कोशिश करते हैं कि भाई टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट क्या होने वाली है फ्यूचर में। देन एक्सपर्ट का इंटरव्यू ले सकते हैं, सर्वेज ले सकते हैं, ठीक है, उसके उससे भी हम क्या है पता लग जाता है ट्रेंड क्या होगा। Then scenario planning, scenario planning में क्या होता है, create multiple scenarios based on different future condition. तो हम ना खुद ही क्रिएट करते हैं मल्टीपल सिनेरियो, जिस हिसाब से फॉर एग्जाम्पल हमें पता लगा कि यार फ्यूचर में ना ऐसी ऐसी कंडीशन होने वाली है, तो उस बेसिस पर हमने मल्टीपल सिनेरियो क्रिएट कर दिए। अब देख रहे हैं कि इस सिनेरियो में लोग कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, क्या कैसे उन पर इम्पैक्ट पड़ रहा है इसका, ठीक है। तो फिर देखते हैं कि अच्छा अगर हम एक्चुअल में ले आएंगे ना फ्यूचर में ऐसा, तो फिर ये रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा technological road mapping, developing a road map. इसमें क्या करते हैं हम रोड रोड मैप को क्या है डेवलप करते हैं।
बेसिकली इसमें हम ये देखते हैं कि मतलब क्या क्या गोल्स होने चाहिए, क्या माइलस्टोन है हमारा, कितने टाइम पे हमें ये डेवलप करनी है, ठीक है, ये सब। फिर है इन्वायरमेंटल स्कैनिंग, ऑब्वियसली बात है इन्वायरमेंट को स्कैन करना पड़ेगा, तो सिस्टमेटिकली मॉनिटर करा जाता है और एनालाइज किया जाता है कि क्या क्या एक्सटर्नल फैक्टर है और क्या क्या रेगुलेटरी चेंजेस है जो क्या है टेक्नोलॉजी में आ रहे हैं, और मार्केट ट्रेंड को देखा जाता है, ठीक है, और अपॉर्चुनिटीज़ को फाइंड आउट किया जाता है। बेसिकली यहाँ पे स्वॉट एनालिसिस किया जाता है, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज़ को देखा जाता है यहाँ पे, ठीक है, और थ्रेट्स को देखा जाता है। देन है competitive intelligence, studying the technological strategies. जब हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं टेक्नोलॉजिकल स्ट्रेटजीज़ को, डेवलपमेंट को, ठीक है, तो हमें ये पता लगता है कि सामने वाला क्या लाएगा, ठीक है, और हमको कैसा लाना चाहिए टेक्नोलॉजी, ठीक है, तो ये भी पता लगता है हमें। देन है technological foresight programs, participating in और लेवरेजिंग गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड और industry led technology foresighting programs that aim to identify and assess future technological trend. तो कह रहे हैं बेसिकली पार्टिसिपेट करना चाहिए ऐसे ऐसे जब आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, ठीक है, बड़े बड़े प्रोग्राम्स होते हैं जो वहाँ पे आपको पता लगता है कि अच्छा ऐसे टेक्नोलॉजी आने वाली है और हम कैसे ला सकते हैं ये सब, ठीक है। फिर है पेटेंट एनालिसिस, एग्जामाइन करना चाहिए आपको पेटेंट फाइलिंग कैसे होती है, ठीक है, <clears throat> and trend to you understand the direction of technological innovation की क्या डायरेक्शन है टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन की, और आइडेंटिफाई करना चाहिए कि कौन कौन से इमर्जिंग एरियाज है जहाँ पे क्या रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जा सकती है। देन हो गया टेक्नोलॉजिकल स्कैनिंग, आपको क्या करना है, रेगुलरली स्कैन करना है टेक्नोलॉजिकल रिलेटेड लिटरेचर्स को, जर्नल्स को, पब्लिकेशंस को, ठीक है, और अपडेटेड रहना है हमेशा, ठीक है, और जितना हो सके लेटेस्ट एडवांसमेंट और इनोवेशन को देखते रहना है। फिर है रेगुलेटरी एनालिसिस। रेगुलेटरी एनालिसिस में क्या होता है, एनालाइज करना है हमें करंट एंड प्रपोज्ड रेगुलेशंस को जो क्या है रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी है, और अंडरस्टैंड करना है हमें पोटेंशियल इंपैक्ट क्या पड़ सकता है इसका डेवलपमेंट में, ठीक है। उसके बाद अगर हम इसकी समरी देखें तो बोल रहे हैं कि अगर हम कंबाइन कर देते हैं इन मेथड्स को तो ये हमें और कॉम्प्रिहेंसिव व्यू दे सकते हैं, ठीक है। हम अगर तीन चार मेथड्स को भी यूज़ करेंगे ना तो हमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव व्यू मिल जाएगा और फिर इससे हम इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। फिर बेसिकली यहाँ पे क्या है, जो हमने अभी ऊपर पॉइंट पढ़े ना उसी को थोड़ा और सिंप्लीफाई किया गया है कि जैसे हिस्टोरिकल ट्रेंड था, ठीक है, तो उसमें हम क्या देख रहे थे, पास्ट डाटा देख रहे थे और सर्वे कर रहे थे तो पीपल से आस्क कर रहे थे, है ना। फिर थिंकिंग अबाउट फ्यूचर, फिर हम इसमें क्या है सिनेरियोज बना रहे थे, प्लान्स बना रहे थे, ठीक है। फिर हम चेंज चेंजेस देख रहे थे, देन हम देख रहे थे कि कॉम्पिटिशन कितना है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों से क्वेश्चन भी पूछ रहे थे, एक्सपर्ट से क्वेश्चन पूछे थे हमने, ठीक है। देन हमने टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ा था, ठीक है। देन पेटेंट का क्या सिनेरियो है वो देखा था। देन आगे हमें करना क्या है, रोड मैप बनाया था हमने, ठीक है, तो ये सब किया था। फिर अगर हम इसकी फाइनली एक समरी देखें तो बाय यूजिंग दिस मेथड, तो इन मेथड्स को यूज़ करके क्या है हमारे को एक बेटर आइडिया पता लग जाता है कि क्या होने वाला है, ठीक है, इस फील्ड में with the technology in the future, ठीक है, and get ready for it, और हम क्या है उसके लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन और ये था इसका आंसर। तो होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसको ज्वाइन कर लें, बिकॉज ये पीडीएफ क्या है वहाँ पे सेंड हो जाती है after this lecture. Thank you.